Hello my dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग का सेकंड पार्ट डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पे हम 20 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो देखिए, रोड साइन। रोड का जो साइन है कौन सा है? नो पार्किंग। रोड का एक साइन है जिसको हम बोलते हैं नो पार्किंग, वो क्या दर्शाता है, क्या इंडिकेट कर रहा है? यानी कि वो वार्निंग साइन है, प्रोहिबिटरी साइन है, या फिर मैंडेटरी साइन है, या फिर इंफॉर्मेटरी साइन है, कौन सा साइन है वो? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का? तो रोड का जो एक साइन है जिसको हम बोलते हैं नो पार्किंग, वो एक रेगुलेटरी साइन है। रेगुलेटरी साइन है। रेगुलेटरी साइन को हम आल्सो नॉन भी बोल सकते हैं मैंडेटरी साइन, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, मैंडेटरी या फिर रेगुलेटरी साइन। ये जो साइन होता है ये कौन सी शेप में होता है? ये होता है सर्कुलर शेप में, सर्कुलर शेप में होता है। उसके बाद हमारे पास दो और साइन होते हैं, जैसे कि एक वार्निंग साइन होता है। वार्निंग साइन को हम एक और नाम से जानते हैं, वो होता है काउशनरी साइन। काउशनरी साइन जो होता है, इसका जो साइन होता है यानी कि शेप होती है, ये होती है अपवर्ड ट्रायंगल, यानी कि अपवर्ड ट्रायंगल, ये अपवर्ड ट्रायंगल है। जैसे कि यहाँ पे नीचे वाला जो हिस्सा होगा इसका स्ट्रेट होगा एंड दूसरा अपवर्ड ट्रायंगल होता है, इसको हम जो वार्निंग साइन होता है। उसके बाद होता है हमारे पास इन्फॉर्मेटरी साइन। इन्फॉर्मेटरी साइन जो होता है ये कैसा होता है? ये होता है रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल की टाइप का एक ये इसकी शेप होती है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में हम डिस्कस कर रहे थे कि नो पार्किंग जो होता है वो एक मैंडेटरी साइन है। इसके और भी कुछ एग्जाम्पल होते हैं, वो भी आपको पता होने चाहिए। जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल हो गया गिव अवे, गिव वे, ये, ये भी एक मैंडेटरी साइन है। उसके बाद नो एंट्री, नो पार्किंग या फिर नो एंट्री एक ही बात आ गई, आपको यहाँ पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। उसके बाद स्टॉप साइन जो होता है वो भी एक मैंडेटरी साइन ही है। नो पार्किंग तो आपको पता ही लग गया। तो ये कुछ साइन है वो कि मैंडेटरी या फिर रेगुलेटरी साइन के एग्जाम्पल होते हैं। अगला ऑप्शन देखिए, ascending order according to width. Ascending order according to width हमें बताना है कि क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। तो सेकंड क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर आपसे असेंडिंग ऑर्डर पूछा गया है। सबसे पहले आपको असेंडिंग और डिसेंड, डिसेंडिंग ऑर्डर का पता होना चाहिए।
असेंडिंग और डिसेंडिंग क्या होते हैं। यहाँ पे इन दोनों को आपको मीनिंग पता होगा तभी आप इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले असेंडिंग का मीनिंग जान लेते हैं, फिर हम डिसेंडिंग का मीनिंग जानेंगे। असेंडिंग का मीनिंग होता है ऐड। यहाँ पे हम एक ट्रिक आपको बता रहे हैं कि ऐड यानी कि असेंडिंग, यानी इसमें हम एक ट्रिक बता रहा हूँ यहाँ, यहाँ पे मैं आपको। असेंडिंग मीन्स कि ऐड करते हुए आगे बढ़ना, यानी कि सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, असेंडिंग ऑर्डर यानी कि ऐड करते करते हुए हमने हमें जो सबसे बड़े तक पहुंचना है। एंड डिसेंडिंग ऑर्डर यानी कि सबसे बड़े से लेकर छोटा फिर छोटा फिर छोटा, यानी कि डिक्रीज वैल्यू करनी है इसमें हमने डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमने लिखा लिखना होता है डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो ये हम, मैंने आपको यहाँ पे इन दोनों का मीनिंग बता दिया। अब यहाँ से हम हमसे पूछा गया है कि सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, हमें ये बताना है। तो आपको पता ही है सबसे पहले हमारे पास जो कैरिज वे होता है जिस पर गाड़ियाँ वगैरह चलती है वो होता है सबसे छोटा। कैरिज वे के साथ हमने जो थोड़ा सा पोर्शन रखा होता है शोल्डर के लिए, शोल्डर के लिए तो वो किस में आता है, वो आता है फॉर्मेशन विड्थ में आता है। फॉर्मेशन विड्थ को हम एक और नाम से जानते हैं तो वो है हमारे पास रोड वे, रोड वे या फिर फॉर्मेशन विड्थ। सबसे पहले हमारे पास कैरिज वे आएगा फिर फॉर्मेशन विड्थ आएगी, यानी कि कैरिज वे जहाँ पे गाड़ियाँ चलती है, यानी कि ये हमारा कैरिज वे आ गया। तो इसके साथ में इतना सा पोर्शन जो होता है दोनों साइड ही होता है, शोल्डर आपको पता ही है, शोल्डर जो होता है वो फॉर्मेशन विड्थ में आता है या फिर रोड वे, रोड वे, वे में आता है। उसके बाद हमारे पास शोल्डर के साथ में एक छोटा सा पोर्शन और होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, दोनों साइड ही होता है, उसको हम बोलते हैं मार्जिन। मार्जिन तो इस इन मार्जिन को मिलाकर, शोल्डर को मिलाकर, राइट ऑफ वे को दोनों के मिलाकर उसको हम क्या बोलते हैं, राइट ऑफ वे हम बोलते हैं। राइट ऑफ वे को हम एक और नाम से जानते हैं, वो है लैंड विड्थ, एक है road land. So carriage way आएगा सबसे पहले, फिर फॉर्मेशन वे आएगा, फिर राइट ऑफ वे सबसे बड़ा होता है। यानी कि हमें असेंडिंग ऑर्डर में बताना था, सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। सो ऑप्शन नंबर 4 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the width of carriage for multi lane pavement are recommended by Indian Road Congress. हमारा इंडियन रोड कांग्रेस है उसने मल्टी लेन के लिए विड्थ ऑफ कैरिज वे के लिए कि कितनी विड्थ विड्थ होती है मल्टी मल्टी लेन के लिए।
अगर आपसे सिंगल लेन के लिए बोला जाए तो आपके पास 3.75 मीटर ये होती है कैरिज वे की विड्थ। अगर आपसे पास मल्टी लेन के लिए पूछा गया है तो उसके लिए 3.5 पर लेन होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर 1 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन, यहाँ पे आपको ज़्यादा ट्रिक लगाने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, along the horizontal curve, horizontal curve if centrifugal force जो है वो एक्सीड, एक्सीड ज़्यादा हो रही है किससे, लैटरल फ्रिक्शन से, हमारा व्हीकल क्या करेगा? तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो रही है लैटरल फ्रिक्शन से, तो क्या होता है कि हमारा जो व्हीकल होता है, गाड़ी होती है, वो स्किड कर जाती है। यहाँ पे मैं आपको दो, दो नोट्स बता देता हूँ। तो अगर हमारे पास इनसफिशिएंट क्या है, फ्रिक्शन है, इनसफिशिएंट फ्रिक्शन है, तो स्किडिंग जो होती है वो होती है, स्किडिंग जो होती है बहुत ज़्यादा होती है। अगर हमारे पास फ्रिक्शन है ही नहीं, हम यानी कि फ्रिक्शन को भूल रहे हैं, फ्रिक्शन ही नहीं है, तो उससे क्या होता है कि क्या कारण होता है, स्लिपिंग का कारण होता है, यानी कि स्लिपिंग होती है गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा। फ्रेंड्स वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी वीडियो का फ़ायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है। यहाँ पे हमारे पास डक्टिलिटी वैल्यू पूछी गई है बिटुमिन की। डक्टिलिटी वैल्यू पूछी गई है बिटुमिन की, वो कितनी होती है, क्या होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सिंपल क्वेश्चन, आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत भी नहीं है। तो इक्वल टू टार, यानी कि यहाँ पे टार का मुकाबला पूछा गया है कि टार का मुकाबले में हमारे पास जो डक्टिलिटी होती है बिटुमिन की वो कितनी होती है। टार के मुकाबले तो आपको पता ही है 0.9 से लेकर 0.019 है, तो ये बिटुमिन की डक्टिलिटी होती है एंड टार की ज़्यादा ही होती है, आई थिंक 1.17 समथिंग होती है। तो यानी कि less than that of tar, यानी कि टार की ज़्यादा होती है एंड बिटुमिन की कम होती है। ऑप्शन नंबर 3 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, द बाउंड्री बिटवीन, किसके बीच में बाउंड्री, रोड का जो कैरिज भी होता है पेवमेंट एंड शोल्डर के बीच में, उसको हम क्या बोलते हैं, lay by way, drive way, curve, footpath, क्या हम उसको बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उसको हम कर्व बोलते हैं, जहाँ पे गाड़ियाँ चलती है एंड शोल्डर के बीच का जो बाउंड्री होती है उसको हम कर्व बोलते हैं। कर्व हमारे पास 3 टाइप्स के होते हैं, आपको पता ही है कौन कौन से कर्व होते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो एक होता है लो कर्व, दूसरा होता है सेमी बैरियर कर्व, तीसरा होता है बैरियर टाइप का कर्व। तो एक में कर्व की जो हाइट होती है 10 सेंटीमीटर होती है, एक में 15 होती है एंड एक लास्ट में 20 सेंटीमीटर होती है। ये तीनों पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, हमें लिस्ट 1 और लिस्ट 2 से इसको मैच करना है कि कौन सा किससे मैच हो रहा है।
फ्रेंड्स वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को फ्रेंड्स के साथ अपने। तो यहाँ पे हमारे पास क्रैकिंग पूछा गया है। क्रैकिंग यहाँ पे क्या है? Contain some property of bitumen. यहाँ पे प्रॉपर्टी दी गई है किसकी? बिचुमन की। And give your laboratory test conducted, test के बारे में बताया गया है। क्रैकिंग, क्रैकिंग, क्रैकिंग जो होती है स्पोर्ट टेस्ट से क्रैकिंग जो होती है वो पैदा होती है। Cracking, spot test, impurity, impurity किससे चेक कर सकते हैं हम? सोलुबिलिटी टेस्ट से। बी का टू हो गया। एंड स्टिफनेस, स्टिफनेस से क्या आप समझते हैं? तो स्टिफनेस जो होती है वो फ्लोटिंग टेस्ट से, एंड सॉफ्टनिंग आपको पता ही है रिंग एंड बॉल टेस्ट से कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किस पे डिपेंड करती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है stopping sight distance. Friends video को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस जो होती है वो किस पे डिपेंड करती है? वो रिएक्शन टाइम जो होता है ड्राइवर का कि उसने गाड़ी देखी और उसने इमीडिएटली ब्रेक लगाया या फिर नहीं लगाया, कितनी देर में लगाया, तो उसका जो रिएक्ट करने का यानी कि ब्रेक लगाने का जो टाइम था उस पर डिपेंड करेगी। एंड हम उसकी स्पीड कितनी है, यानी कि स्पीड वो बहुत ही ज़्यादा स्पीड से चला हुआ है तो यानी कि वो यहाँ पे ब्रेक लगाएगा तो थोड़ी गाड़ी जो है दूर जाके रुकती है, तो उस पर भी डिपेंड करेगा। एंड उसकी ब्रेक की एफिशिएंसी क्या है, कितनी जल्दी ब्रेक लगती है कि ब्रेक नहीं लगती है, तो इन सभी फैक्टर पे डिपेंड करेगी। ऑप्शन नंबर फोर हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, which of the following curve is usually not adopted for transiting in horizontal alignment. कौन सा कर्व है जिसको हम अडॉप्ट यानी कि नहीं यूज करते हैं ट्रांजिस्टिंग इन हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट के लिए? तो वो है रिवर्स कर्व, बाकी सारे हम यूज करते हैं। एक्स्ट्रा क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, extra widening of pavement provided because of tracking is known as. तो मैकेनिकल वाइडनिंग, ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला ऑप्शन देखिए, double bar are provided in joint concrete pavement to. Double bar जो होती है वो प्रोवाइड की जाती है ताकि हमारा लोड जो है ट्रांसफर हो सके वन स्लैब टू अनदर पर, एक स्लैब से दूसरे स्लैब तक हमारा लोड ट्रांसफर हो सके, इसलिए हम डबल बार जो होती है, डबल बार एक स्टील है, यहाँ पे ज़्यादा आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following test is use for bitumen. Bitumen के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है?
तो बिटुमिन टेस्ट जो होता है वो पेनिट्रेशन टेस्ट किया जाता है। फाइनेस टेस्ट आपको पता है, फाइनेस चेक करता है, चाहे सीमेंट की हो चाहे हमारा सैंड हो। एब्रेशन टेस्ट जो होता है रेजिस्टेंस के लिए होता है एंड स्लम्प टेस्ट वर्केबिलिटी के लिए होता है। यहाँ पे ज़्यादा आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। सो, अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है। The position of base course in flexible pavement is. Position, यहाँ पे पोजीशन की बात हो रही है कि पोजीशन क्या होती है बेस कोर्स की फ्लेक्सिबल पेवमेंट में, सब बेस के ऊपर, सब बेस के नीचे, या फिर सब ग्रेड एंड सब ग्रेड के ऊपर, या फिर सब बेस के नीचे, या फिर बेयरिंग कोर्स के ऊपर, या and renewable of surface is needed. क्या होती है उसकी, यानी कि वो कहाँ पर होता है। तो बेस जो होता है वो सब बेस यानी कि जो छोटा बेस होगा उसके ऊपर होगा बेस। वन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the lowest angle abrasion value requirement for coarse aggregate used in water bound macadam for the base course is. तो बिटवीन जीरो टू फोर्टी होती है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। What is the percentage content of asphalt in cutback asphalt में? कटबैक एसफोल्ट होता है हमारे पास, इसमें परसेंटेज का परसेंटेज पूछ रहा है कि एसफोल्ट में कितना होता है। दस, तीस, पचास, अस्सी, कितना होता है? अस्सी परसेंट होता है। क्वेश्चन है हमारे पास फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर कीजिए। The traffic volume of roadway is defined as the multiplication of. Traffic volume जो होती है रोडवे की वो defined as the multiplication of traffic density into speed. Third इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, as per Indian road congress 67 2012 cautionary warning sign are. Warning sign are, warning sign क्या होता है? 2012 इंडियन रोड कांग्रेस हमारे पास आइस कोड है 67, उसके अकॉर्डिंग वार्निंग साइन जो होता था वो क्या होता था? Triangular in shape with red border. Option number one इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is disadvantage of traffic signal. Traffic signal का कौन सा डिसएडवांटेज यानी कि उसकी हानि है? The rear end collision increase. Option number third इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
अगला और लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस वीडियो का, तो वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्तों को वीडियो का फ़ायदा मिल सके। What should be the maximum length of semi trailed tractor combination vehicle as per Indian Road Congress? तो यहाँ पे मैक्सिमम लेंथ की बात हो रही है सेमी ट्रेल्ड ट्रैक्टर का। सेमी ट्रेल ट्रैक्टर कॉम्बिनेशन की व्हीकल की मैक्सिमम लेंथ पूछ रहा है कि कितनी होती है, तो वो होती है 16 मीटर। यहाँ पे ये एग्जाम्पल दिया गया है। So thank you friend video देखने के लिए। वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिखना ना भूलें कि आपने 20 में से कितना स्कोर किया है। सो थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।